नवग्रहों का वर्णन तथा लोकान तरसंबंधी व्याक्ष्यान का उपसनहार सिरीपराशर जी बूले चंद्रमा का रत तीन पहियों वाला है उसके वाम तथा दक्षिन और कुंद कुसम के समान श्वेत वर्ण दस खोड़े जुते हुए हैं धुर्व के आधार परिस्थित उस वेगशाली रत से चंद्रदेव भ्रमन करते हैं और नाग विथी पर आश्रित अश्विनियादी नक्षत्रों का भोग करते हैं सूर्य के समान इनके किर्णों के भी घटने बढ़ने का निश्शित क्रम हैं हे मुनिस्रेस्ट सूर्य के समान समुद्र गर्भ से उत्पन हुए उसके घोड़े भी एक बार जोद दिये जाने पर एक कल्प पर्यंत रत खींचते रहते हैं हे मैत्रे सूर्गण के पान करते रहने से शिन हुए कलामात्र चंद्रमा का प्रकाश मैं सूर्य देव अपनी एक किरण से पुना पोशन करते हैं जिस क्रम से देवगण चंद्रमा का पान करते हैं उसी क्रम से जला पहारी सूर्य देव उन्हें शुक्ल प्रतिपदा से प्रतिदिन पुष्ट करते हैं हे मैत्रे इस प्रकार आधे महीने में एकत्रित हुए चंद्रमा के अम्रित को देवगण फिर पीने लगते हैं क्योंकि देवताओं का आहार तो अम्रित ही है 33,333 देवगण चंद्रस्थ अम्रित का पान करते हैं जिस समय दो कलामात्र रहा हुआ चंद्रमा सूर्य मंडल में प्रवेश करके उसकी अमा नामक किरण में रहता है वो तिथी अमावस्या कहलाती है उस दिन रात्री में वो पहले तो जल में प्रवेश करता है फिर वरिक्ष लता आदी में निवास करता है और तदनंतर करम से सूर्य में चला जाता है व्रिक्ष और लता आदी में चंद्रमा के इस्तिती के समय अमावस्या को जो उन्हें काटता है अत्वा उनका एक पत्ता भी तूडता है उसे ब्रह्मा हत्या का पाप लगता है केवल पंदरवी कला रूप यत किंचित भाग के बच रहने पर उस चिन चंद्रमा को पित्रगंड मध्योत्तर काल में चारों और से घेर लेते हैं एमुने उस समय उस द्वी कलाकार चंद्रमा की बची हुई अम्रित मई एक कलाका वे पित्रगण पान करते हैं। पित्रगण की पुष्टी करते हैं तथा अम्रित में शीतल जलकणों से लता अव्रक्षादी का लता अउशद आदी उत्पन करके तथा अपनी चंद्री का द्वारा आलहादित करके वे मनुष्य पशू और कीट पतंगादी सभी प्राणियों का पोशन करते हैं। चंद्रमा के पुत्र बुध का रत वायू और अगनी में द्रव्य का बना हुआ है और उसमें वायू के समान वेग शाली आठ पिशंग वर्ण गोडे जुते हुए हैं। वरुत, अनुकर्ष, उपासंग और पताका तथा पृत्वी से उत्पन हुए घोडों के सहित शुक्र का रत भी अती महान हैं। तथा मंगल का अतीशो भायमान, सुवर्ण निर्मित महान रत भी अगनी से उत्पन हुए पदमराग मनी के समान अरुन वर्ण आठ घोडों से युक्त है। जो आठ पांडूर वर्ण घोडों से युक्त सुवर्ण का रत है, उसमें वर्ष के अंत में प्रतेक राशी में ब्रस्पती जी विराजमान होते हैं। आकाश से उत्पन हुए विचित्रवर्ण घोड़ों से युक्त रत में आरूड होकर मंदगामी शनेशवरजी धीरे धीरे चलते हैं। राहु का रत धूसर मट्यालेवर्ण का है उसमें भ्रमर के समान कृष्णवर्ण आठ घोड़े जुते हुए हैं। एक बार जोत दिये जाने पर वे घोड़े निरंतर चलते रहते हैं। चंद्र परवों पुल्णी मापर ये राहु सूर्य से निकलकर चंद्रमा के पास आता है तथा सौर परवों आमावस्या पर ये चंद्रमा से निकलकर सूर्य के निकट जाता है। इसी प्रकार केतु के रत के वायू वेगशाली आठ गोडे भी पुलाल के धुए किसी आभावाले तथा लाख के समान लाल रंग के हैं। मैंने तुम से ये नवो ग्रहों के रतों का वर्णन किया। ये सभी वायू मई डोरी से धुर्व के साथ बंधे हुए हैं। हे मैत्रे, समस्त ग्रह, नक्षत्र और तारा मंडल वायू मई रज्जू से धुर्व के साथ बंधे हुए यतोचित प्रकार से घुमती रहते हैं। जितने तारागण हैं उतनी ही वायू मई डोरियां हैं। उनसे बंध कर वे सब स्वयम घुमते तता धुर्व को घुमाते रहते हैं। जिस प्रकार तेली लोग स्वयम घुमते व्य कोलू को भी घुमाते रहते हैं, उसी प्रकार समस्त ग्रहगण वायू से बंद कर घुमते रहते हैं, क्योंकि इस वायू चक्र से प्रेरित होकर समस्त ग्रहगण अलात चक्र बनेती के समान घुमा करते हैं, इसलिए ये प्रबह कहलाता है जिस शुशुमार चक्र का पहले वर्णन कर चुके हैं तथा जहां धुर्व इस्थित है यह मुनिश्रेश्ट अब तुम उसके इस्थिति का वर्णन सुनो रात्री के समय उनका दर्शन करने से मनुश्य दिन में जो कुछ पापकर्म करता है उनसे मुक्त हो जाता है तथा आकाश मंडल में जितने तारे इसके आश्रित हैं उतने ही अधिक वर्ष वो जिवित रहता है उत्तानपाद उसकी उपर की हनु थोड़ी है और यग्ज नीचे की तथा धर्म ने उसके मस्तक पर अधिकार कर रखा है उसके हिर्दय देश में नारायन हैं दोनों चरणों में अश्विनी कुमार हैं तथा जंगाओं में वरुन और अर्यमा है सनवत्सर उसका शिष्ण है मित्र ने उसके अपान देश को आश्रित कर रखा है तथा अगनी महेंद्र कश्यप और धुर्व पुछ भाग में इस्थित हैं सिशु कुमार के पुछ भाग में इस्थिति ये अगनी आदी चार तारे कभी अस्त नहीं होते इस प्रकार मैंने तुमसे प्रुथ्वी ग्रहगन द्वीप समुद्र परवत वर्ष और नदियों का तथा जो जो उनमें बसते हैं उन सभी के स्वरूप का वर्णन कर दिया अब इसे संग्षेप से फिर सुनो है विप्र भगवान विष्णु का जो मूर्त रूप जल है उससे परवत और समुद्रादी के सहित कमल के समान आकार वाली पृत्वी उत्पन हुई हे विप्रवर्य, तारागन, त्रिभुवन, वन, परवत, दिशाएं, नदियां और समुद्र सभी भगवान विष्णु ही हैं तथा और भी जो कुछ है अत्वा नहीं हैं वो सभी एक मात्र वे ही हैं क्योंकि भगवान विष्णु ज्ञान स्वरूप हैं इसलिए पेसर वो मैं हैं परिछिन पदार्थाकार नहीं हैं अता इन परवत समुद्र और पृत्वी आदी भेदों को तुम एक मात्र विज्ञान का ही विलास जानू जिस समय जीव आत्म ज्ञान के द्वारा दोश र नहीं होती है दिज कोई भी घटादी वस्तु है ही कहां आदी मध्य और अंत से रहित नित एक रूप चित ही तो सर्वत्त व्याप्त है जो वस्तु पुना-पुना बदलती रहती है पुरवत नहीं रहती उसमें वास्तिविकता ही क्या है देखो मृतिका ही घट रूप हो जाती है और फिर वही घट से कपाल कपाल से चूर्ण रज और रज से अनुरूप हो जाती है तो फिर बताओ अपने कर्मों के वशिभूत हुए मनुश्य आत्मस्वरूप को भूल कर इसमें कौन सी सत्यवस्तु देखते हैं अतहे द्विज विज्ञान से अत्रिक्त कभी क नहीं कोई पदार्था दी नहीं है अपने अपने कर्मों के भेद से बिन बिन चित्तों द्वारा एक ही विज्ञान नाना प्रकार से मान लिया गया है वह विज्ञान अतिविशुद्ध निर्मल निशोख और लोभादी समस्त दोशों से रही है वही सत्व स्वरूप परम और सब असत्त हैं इसके अत्रिक्त जो केवल व्यवहार मात्र है उस तुरे भुवन के विशय में भी मैं तुमसे कह चुका हूं इस ज्यान मार्ग के अत्रिक्त मैंने कर्म मार्ग संबंधी यग्य पशु वरही समस्त रित्विक सोम सुर्गन तथा स्वर्गम एक कामना आदी का भी दिर्दर्शन करा दिया भुर्लुकादी के संपून भोग इन कर्म कलापों के ही फल है यह जो मैंने तुमसे तुर्भू अंगत लोकों का वर्ण किया है इन्हीं में जीव कर्मवश खुमा करता है ऐसा जानकर इसके विरत्त हो मनुष्य को वही करना चाहिए जिससे धुर्ब अचल एवं सदा एक रूप भगवान वासुद्यों में लीन हो जाए